Hello everyone, welcome to lecture number two of Boolean algebra of digital circuits. आज हम सीखेंगे प्रॉपर्टीज़ और laws related to and and or gates जो हमने पढ़े थे। सबसे पहले एंड की प्रॉपर्टीज़। अगर ए में ही ए का मल्टीप्लाई होता है तो ए आता है, ठीक है। किसी भी ए मतलब ए ज़ीरो हो सकता है या वन हो सकता है। ए में अगर ज़ीरो का मल्टीप्लाई होगा तो ज़ीरो आएगा। अगर ए में वन का मल्टीप्लाई होगा, मान लीजिए ये ज़ीरो है, ज़ीरो में वन का मल्टीप्लाई हुआ तो ज़ीरो हुआ, और वन में वन में वन का मल्टीप्लाई हुआ तो वन हुआ, तो मतलब ए तो आ रहा है, तो मतलब ए आएगा। अगर ए और ए बार, अगर ए वन है और वन में ज़ीरो का मल्टीप्लाई हुआ तो ज़ीरो आता है, और ए अगर ज़ीरो है, ज़ीरो में वन का मल्टीप्लाई हुआ तब भी ज़ीरो आता है, इस वजह से इसका ज़ीरो आता है आंसर ऑल ओवर, ठीक है। और की प्रॉपर्टीज़ देख लेते हैं। वन में अगर वन का प्लस होगा तो वन आएगा, ज़ीरो में अगर ज़ीरो का प्लस होगा तो ज़ीरो आएगा, तो मतलब ए ही तो आंसर हुआ, ठीक है। किसी भी चीज़ में ज़ीरो का प्लस करना मतलब कुछ का प्लस करना नहीं, एज इट इज़ रहेगा, ए आएगा। किसी भी चीज़ में वन का प्लस करना, ज़ीरो में अगर वन का प्लस करेंगे तो वन आएगा, वन में अगर वन का प्लस करेंगे तो वन आएगा, तो इसका आंसर क्या होगा, वन। ये ए है और ए बार, ज़ीरो में वन का प्लस करेंगे तब भी वन आएगा, और वन में ज़ीरो का प्लस करेंगे तब भी वन आएगा, तो इसका आंसर हुआ वन, ठीक है। अब हम प्रॉपर्टीज़ हो गया, लॉज देखते हैं। ये सारे तरीके के लॉज होते हैं। एक तो क्यूमुलेटिव लॉज है, एंड और और दोनों की एक साथ करा रहे हैं, ठीक है। क्यूमुलेटिव लॉ क्या होता है, अगर हम ए इंटू बी करेंगे वो बी इंटू ए के इक्वल होता है। अगर हम पहले ए लें उसमें मल्टीप्लाई करें बी का, या पहले बी लें उसमें मल्टीप्लाई करें ए का, दोनों एक ही बात है। सेम इसी तरह अगर हम ए लेके उसमें बी का प्लस करें या फिर बी लेके उसमें ए का प्लस करें, दोनों सेम बात है। ये क्यूमुलेटिव लॉज हैं। एसोसिएटिव लॉ में क्या है, अगर हम ए और बी का पहले मल्टीप्लाई करें फिर हम सी का मल्टीप्लाई करें, बात इक्वल ही होगी कि पहले हम बी और सी का मल्टीप्लाई करें फिर ए का मल्टीप्लाई करें, है ना। ये तो होता है एसोसिएटिव लॉ। ऐसे ही अगर हम ए और बी का प्लस करें और बाद में सी का प्लस करें, या फिर हम बी और सी का पहले प्लस करें और बाद में ए का प्लस करें, दोनों एक ही बात होती है। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉज क्या होते हैं, ए का मल्टीप्लाई करेंगे बी प्लस सी में तो ए दोनों में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। क्या आंसर आएगा, A B plus A C. बहुत ही बेसिक है ये तो सबको पता है। अगर ए प्लस बी सी है तो ये बी दोनों में आ जाएगा डिस्ट्रीब्यूट होके, ये होता है ए प्लस बी और ए प्लस सी। ये थोड़ी अटपटी है, इसको मैं प्रूफ करके दिखा देती हूँ। ये तो आपको पता चल गया ना कि ए कैसे डिस्ट्रीब्यूट हो गया, मल्टीप्लाई हो गया ना, यहाँ पे डॉट लगा होता है ना, A into B plus A into C, पर ये नहीं समझ में आया होगा। ये ऐसे करते हैं, मैं इधर कर देती हूँ, दिख रहा है, ए प्लस बी सी है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, मल्टीप्लाई है वन का, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। और वन, ये जो वन है इसको हम वन प्लस बी भी लिख सकते हैं। किसी भी चीज़ में वन का प्लस होगा तो आंसर क्या आता है, वन ही आता है ना, इसलिए तो A plus A B plus B C, ठीक है। अब ये जो ए है ये भी तो मल्टीप्लाई है वन का, तो इसमें ए वन प्लस सी लिख सकते हैं ना, प्लस बी सी, ठीक है। इसको कर दो A plus A C plus A B plus B C. ये जो ए है इसको ए इंटू ए लिख सकते हैं ना, A into A is equals to A होता है ना, प्रॉपर्टीज एंड ऑपरेटर की, A C plus A B plus B C, ठीक है। अब ए कॉमन लेंगे कहाँ से, एक तो ये और एक ये, तो ए प्लस बी आ गया, प्लस इन दोनों में से क्या कॉमन लेंगे, सी, तो ए प्लस बी आ गया। ए प्लस बी दोनों में से कॉमन लेंगे तो क्या आंसर आ गया यहाँ से, ए प्लस सी। तो हम A plus B A plus C, ये जो यहाँ पे लिखा है वो किसके इक्वल है, A plus B C. Proof हो गया, प्रूफ समझ में आ गया ना। थोड़ा ये है, मतलब आप इतनी जल्दी समझ नहीं पाएंगे, सीख नहीं पाएंगे कि हमें यहाँ पे वन ही रखना है, फिर यहाँ पे वन प्लस बी करना है। आपको प्रूफ समझने सीखने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको प्रॉपर्टी याद रखनी है कि ए प्लस बी सी जो होता है वो ए प्लस बी और ए प्लस सी के काम में आता है। ये प्रॉपर्टी कब काम आती है, ये जो है ये रिप्रेजेंटेशन जो है वो एस ओ पी है और ये रिप्रेजेंटेशन पी ओ एस होता है। अगर हमें एस ओ पी को पी ओ एस में चेंज करना होता है तो ये लॉ हमारे काम आता है, ठीक है। एब्जॉर्प्शन लॉ क्या होता है, आपने सुना नहीं होगा। Absorption law, A plus A B is equals to A, ये होता है। अगर ए में हम कुछ भी A B A C A B C A B D किसी का भी मल्टीप्लाई करेंगे, वो सॉरी प्लस करेंगे तो ए आएगा। कैसे आ रहा है ये, ए प्लस ए बी ये है, हम इसमें ए कॉमन लेंगे तो वन प्लस बी तो बचेगा ना, और वन प्लस बी तो वन होता है, वन होता है, तो ये ए नहीं आ गया इस वजह से, ठीक है। दूसरी एब्जॉर्प्शन लॉ क्या है, ए और ए प्लस बी इस तरह, तो इसका आंसर भी ए आता है। इसमें हम क्या कहना चाहते हैं, ए का मल्टीप्लाई करें हम ए प्लस बी से या ए प्लस सी से या A plus B plus C से, तो आंसर ए ही आएगा, ठीक है। ये हम प्रूफ कर देते हैं ए प्लस बी, ठीक है।
ए इंटू ए ए होता है और ए बी, अब ये तो यही वाली आ गई ना, इसका आंसर ए होता है। समझ में आ गया? एब्जॉर्प्शन लॉ समझ में आ गया आप लोगों को? ये जो है नीचे ये एक थ्योरम है, डी मॉर्गन्स थ्योरम, ये ड्यूअलिटी और कॉम्प्लीमेंटेशन के काम आता है। अभी हम खाली इसको समझ लेते हैं। अगर ए प्लस बी का कॉम्प्लीमेंट किया है हमने तो क्या होगा? ये जो है ना ए, इसका कॉम्प्लीमेंट करो, ये जो है प्लस उसकी जगह मल्टीप्लाई लिखो, और ये जो है बी इसका कॉम्प्लीमेंट करो। हम, हमें हर चीज़ कॉम्प्लीमेंट करना है। ए का कॉम्प्लीमेंट बी में प्लस की जगह कॉम्प्लीमेंट करके मल्टीप्लाई, सॉरी प्लस में, और बी का कॉम्प्लीमेंट। अगर यही अंदर जो ए प्लस बी है उसकी जगह ए बी लिखा हो, उसका कॉम्प्लीमेंट हो, तो क्या होगा? ए कॉम्प्लीमेंट, इसका कॉम्प्लीमेंट करो, बीच में मल्टीप्लाई है उसकी जगह प्लस करो और बी का कॉम्प्लीमेंट करो। ये है De Morgan's law, De Morgan's theorem. ठीक है, आगे देखते हैं, ये कुछ क्वेश्चंस हैं, देखते हैं। A plus A bar B, इसमें कौन सी प्रॉपर्टी लग सकती है सोचिए। इसको हम ऐसे लिख सकते हैं ना, A plus A bar A plus B, है ना। A plus A bar, zero plus one क्या होता है? वन, और वन प्लस जीरो वन ही होता है, प्लस है क्योंकि। A A plus B, A नहीं वन, ठीक है। तो आंसर क्या हो गया? ए प्लस बी। ठीक है, इसमें क्या करेंगे, इसको अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे, A A bar plus A B, A into A bar, zero into one zero, और वन इंटू जीरो भी जीरो ही होता है, तो जीरो प्लस ए बी, और जीरो में कुछ भी प्लस करेंगे तो वो वही बचता है। ठीक है, A bar plus A B, इसको फिर से डिस्ट्रीब्यूशन कर दो, ए बार प्लस ए और A bar plus B. A bar plus A क्या होता है? वन होता है, और A bar plus B, answer क्या हो गया? ए बार प्लस बी। ठीक है, ये है बी सी और यहाँ पे बी सी बार दिख रहा है, तो हम किस तरह इसमें डिस्ट्रीब्यूट करेंगे? बी सी बार एक बार और डी एक बार, B C plus B C bar, इस तरह। थोड़ा इस चीज़ का दिमाग लगाएंगे, बी सी प्लस डी, अब ये पूरा टर्म क्या हो जाएगा? वन हो जाएगा ना, तो बचेगा क्या? बी सी प्लस डी। ठीक है, ये जो है A bar plus A D, इसमें भी डिस्ट्रीब्यूशन लगाइए, A bar plus A, A bar plus D bar. A bar plus A क्या होता है? वन होता है, A bar plus D bar. ठीक है, यहाँ पे देखिए इसमें भी ए है, इसमें भी ए है, ए कॉमन ले लिया, B plus B bar, A plus A bar one था, B plus B bar one होगा, ये ए बचा है। ठीक है, इसमें क्या है, A plus B A plus C, ये तो वही हो गई। A plus B A plus C क्या होता है, ए प्लस बी सी होता है ना। चलो आपको अगर थ्योरम नहीं याद है तो ऐसे करते हैं, A plus B A plus C, A into A plus A into C plus B into A और ए इंटू बी एक ही बात है ना, ए बी लिख दें प्लस बी सी, ठीक है। ए इंटू ए क्या होता है, A plus A C plus A B plus B C. A common लेंगे तो one plus C plus B होगा ना, प्लस बी सी, और वन में किसी भी चीज़ का प्लस करेंगे तो वन ही बचता है, तो ए प्लस बी सी आ गया ना, सेम है, जो ये है वही ये है, समझ में आ गया। ये देखिए X plus Y, X plus Y bar और X bar plus Y, Y बड़ा है ना, इसको हम मतलब ये नहीं देखना कि बहुत बड़ा क्वेश्चन है, बस मल्टीप्लाई करते जाओ और इस तरह सॉल्व होता चला जाएगा। एक्स इंटू वाई, वो X into X plus X into Y bar plus X into Y plus Y into Y bar, X bar plus Y. अब यहीं सॉल्व कर लो, एक्स इंटू एक्स क्या होता है, एक्स होता है, plus X Y bar plus X Y, और Y into Y bar zero into one zero, और वन इंटू जीरो वो भी जीरो, तो इसको हटा दो, प्लस जीरो है ना, एक्स बार प्लस वाई। अब इस इनका मल्टीप्लाई करो, X into X bar plus X Y, अब इसको plus X X bar Y bar plus X Y bar Y plus X X bar Y plus X Y Y. अब देखो ये जो है ज़ीरो हो जाएगा, ये है ज़ीरो हो जाएगा, ये इसकी वजह से ज़ीरो हो जाएगा, इसकी वजह से ज़ीरो हो जाएगा, बचा क्या एक्स वाई, और वाई इंटू वाई भी वाई होता है, ये भी एक्स वाई बचा, और एक्स वाई ये गया और एक एक्स वाई ये गया, X Y plus X Y, A plus A क्या होता है, ए होता है ना, यहाँ पे आप टू एक्स वाई मत लिख देना, ए ए प्लस ए ए होता है, तो X Y plus X Y क्या होगा, एक्स वाई होगा, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन देख लेते हैं, X plus Y plus Z, X plus Y plus Z bar, इसमें हमें दिख रहा है एक्स प्लस वाई कॉमन है ना, तो क्या करेंगे, एक्स प्लस वाई, जैसे ए प्लस बी और ए प्लस बी बार होता है ना, तो उसमें क्या करते हैं हम, ए प्लस बी और A plus B bar, A plus B into B bar करते हैं ना, ऐसी X plus Y plus Z into Z bar, ये आपको समझ में आया? जैसे मतलब ये था, अगर हम कहते हैं A plus B, A plus B bar, तो हम इसको बंद करते हैं डिस्ट्रीब्यूशन लॉ से, तो A plus B into B bar लेते हैं ना, तो वही किया है। ये जो ए है ना, ये एक्स प्लस वाई है यहाँ पे, तो जेड इंटू जेड बार क्या हो गया, ये तो ज़ीरो हो गया, बचा क्या, एक्स प्लस वाई। ठीक है, या फिर सॉल्व हो जाएगा आपसे, लेकिन ये दो चीज़ें हैं पी प्लस जेड, अगर आपको ये दिखता है और दूसरे ब्रैकेट में दिखता है आपको पी प्लस जेड बार, ये दिखा ना पी और जेड, पी जेड बार, तो आंसर क्या होगा, पी होगा। ये तो पी ओ एस फॉर्म है। एस ओ पी में भी अगर P Z plus P Z bar दिखता है तो इसका आंसर भी क्या होगा, पी होगा। क्यों? क्योंकि पी कॉमन में आ जाएगा और जेड प्लस जेड बार क्या होता है, वन होता है, तो पी बचेगा। ठीक है, ये कुछ क्वेश्चंस हैं। To implement logical expressions minimum number of two input NAND gates required are. अब आप कहेंगे कि हमने नैंड गेट तो पढ़े ही नहीं है, अब हम इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करें? तो एक बार मतलब देख लीजिए, क्या पता हमें नैंड गेट की ज़रूरत ही ना पड़े इसमें, है ना, हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता। ये क्या है, ए बी प्लस ये ए बी बार है, यहाँ पे भी ए बी बार है, तो ए बी बार कॉमन ले लें, क्या आएगा, सी प्लस सी बार, और सी प्लस सी बार क्या होता है, वन होता है ना, और वन का किसी में मल्टीप्लाई करते हैं तो एज इट इज रहता है, तो क्या आया, A B plus A B bar. ठीक है, अब यहाँ से ए कॉमन ले लें, B plus B bar, B plus B bar क्या होता है, वन होता है, तो क्या आंसर आया, ए। अब अगर हम, हमारे पास ए है, बी है, सी है, तो हमें खाली ए देना है और हमारा आंसर आ जाएगा। तो इसमें कहीं नैंड गेट की जरूरत पड़ी नहीं, नो नैंड गेट्स रिक्वायर्ड। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, सिंपल है। ये जो है एस्ट्रिक का साइन, इसका मतलब क्या है कि अगर दो चीज़ों के, दो ऑपरेंड्स के बीच में ये ऑपरेटर है तो ये बूलियन अलजेब्रा ये वाला फॉलो होगा, एक्स बार प्लस वाई। ठीक है, और हमें दे रखा है कि एक्स एस्ट्रिक वाई जेड के इक्वल है, तो बताइए जेड एस्ट्रिक एक्स किसके इक्वल होगा। इससे हमें क्या पता चल रहा है एस्ट्रिक से कि ये, ये एक्सप्रेशन है इसका, तो हम यहाँ लिख दे रहे हैं एक्स बार प्लस वाई। ठीक है, लेकिन हमें क्या निकालना है, जेड एस्ट्रिक एक्स, ये तो निकालना है, मतलब हमें क्या निकालना है, X bar plus Y asterisk X.
ठीक है, एस्ट्रिक को सॉल्व करेंगे पहले। एस्ट्रिक सॉल्व होके क्या आएगा, अगर यहाँ पे z होता और यहाँ पे x होता तो z bar plus x, z bar plus x क्या होगा, z बार, z ये है x बार प्लस y, उसका बार प्लस x। बार क्या होगा, ये कैसे सॉल्व होगा, कौन सा थ्योरम है, De Morgan's theorem. De Morgan's theorem क्या कहती है, ये जो है x बार है, ये लिटरल, उसका कॉम्प्लीमेंट करो x, ये ऑपरेटर है इसका कॉम्प्लीमेंट करो इनटू, ये लिटरल है y, इसका कॉम्प्लीमेंट करो y बार। हो गया आपका, ये जो बार है ना ये सॉल्व हो गया, प्लस x। अब हमें दिख रहा है x और x कॉमन में है, x बाहर ले लो, y बार प्लस वन। अब वन में किसी का भी प्लस करेंगे तो वन ही आएगा ना, और वन में मल्टीप्लाई करेंगे x का तो x आएगा, तो आंसर क्या बचा, खाली x बचा। इजी है ना। ये देखिए फंक्शन के अंदर फंक्शन, क्या मतलब है, अगर f है उसके अंदर a है और b है तो वो कैसे सॉल्व होगा, a ये जो है कॉम्प्लीमेंट है प्लस b, तो हम क्या बताएँगे, f x कॉमा y है अगर, तो वो कैसे सॉल्व होगा, x बार प्लस y। अगर यहाँ पे x प्लस y है और दूसरा है y, यहाँ पे x और y था, यहाँ पे x प्लस y और y है, तो वो कैसे सॉल्व होगा, x प्लस y का कॉम्प्लीमेंट प्लस y, है ना। इसको डिमॉर्गन्स लॉ से हम लोग छोटा कर लेंगे, मतलब हमें ऑल ओवर बार के फॉर्म में किसी को भी रखना नहीं है, वो डिफिकल्ट हो जाता है। हम इसको सॉल्व करेंगे, क्या है, x पूरे का बार हटाने के लिए हमें सब चीज़ें कॉम्प्लीमेंट करना है। पहले x का कॉम्प्लीमेंट इंटू y का कॉम्प्लीमेंट प्लस y, ठीक है। हम तो उसको भी सॉल्व कर सकते हैं डिस्ट्रीब्यूशन से, y प्लस एक्स बार और y प्लस वाई बार, ये तो वन हो जाएगा ना, तो x बार प्लस वाई, ये आंसर बचा ना, मतलब हमने ये सॉल्व कर लिया है। आपको समझ में आ गया। अब हमें क्या करना है, इस पूरे को एक टर्म और z को एक टर्म लेना है। X बार प्लस वाई, मैंने इस पूरे की जगह ये ले लिया है, कॉमा z। अब इसका क्या मतलब है, पहले वाले का complement x bar plus y का कॉम्प्लीमेंट प्लस z। फिर से डिमॉर्गन्स लगाते हैं, बार हटाने के लिए सबका अंदर का कॉम्प्लीमेंट करना है। एक्स बार का कॉम्प्लीमेंट करेंगे तो वापस एक्स आएगा, प्लस की जगह मल्टीप्लाई होगा, वाई का करेंगे तो वाई बार आएगा। अब हम बाहर से हट चुके हैं, अब ये तो हमें एज इट इज रखना है प्लस जेड, ठीक है। तो फिर हमने इस पूरे को सॉल्व करके क्या निकाला, ये। अब ये फर्दर हम लोग सॉल्व कर नहीं सकते हैं, तो हमें ये यहीं पे छोड़ना है, ठीक है। आगे देखते हैं, ये क्वेश्चन है, consider Boolean expression this with following properties. अब इसमें हमें ये नहीं दे रखा कि ये जो है ये सिंबल ये एंड का है और का है, किसका हमें नहीं पता। हमें ये दे रखा है कि अगर ये सिंबल एक्स और जीरो के बीच में है तो एक्स देगा, इस तरह दे रखा है। तो हमें बताना है एक्स और वाई, अगर एक्स और वाई के बीच में ये सिंबल होगा तो किस ऑपरेटर के इक्विवेलेंट है। हम लोग ट्रुथ टेबल बनाते हैं, एक्स और वाई 0 0 0 1 1 0 1 1, यही तो चार होते हैं। अब देखिए इसका आउटपुट हमें निकालना है इनकी हेल्प से। यहाँ जीरो है, जीरो कहाँ पे है, यहाँ पे है ना। अब हमें x का जीरो के साथ हैश करना था तो x मिला, जीरो का जीरो के संग करेंगे तो x मिलेगा ना। x क्या है, जीरो, समझ में आया। वन, वन के संग x का हैश करेंगे तो x बार मिलेगा, जीरो का वन के संग हैश करेंगे तो जीरो का बार मिलेगा, जीरो का बार मतलब वन, ठीक है। ये जीरो है और ये वन है, x is equals to one है, x बार जीरो है, इन दोनों का हैश किया है तो वन मिलेगा। वन और वन ये ये वाला है। x और x दो सेम वैल्यूज का हैश करेंगे तो जीरो मिलेगा। वैसे यहाँ पे भी देख सकते हैं दो सेम वैल्यूज का हैश करेंगे तो जीरो मिलेगा, ठीक है। तो इससे हमें क्या पता चल रहा है कि ये जो x y ये किसके इक्वल है, कहाँ कहाँ पे वन है, ये तो जीरो है, ये जीरो है, किस किस को लेना है, बीच वालों को लेना है, x bar y plus y x bar. ये एक एक्सॉर गेट है, लेकिन अभी आपको पढ़ाया नहीं है, आगे पढ़ाएँगे तो आपको पता चल जाएगा। आप इस क्वेश्चन को फिर से रेफर कर लीजिएगा कि हाँ ये एक्सॉर गेट था। ये जो प्रॉपर्टीज है ना ये एक्सॉर गेट की हैं, इससे हमें पता चला, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन करते हैं। Let us assume that x asterisk y is x bar y, then find the minimized expression for this. जहां पे भी एस्ट्रिक है ना वहां पे हमें ये यूज करना है, बस इतनी सी बात है, ठीक है। X प्लस वाई और y के बीच में एस्ट्रिक है, यहाँ पे x और y के बीच में था तो x बार इंटू वाई था। अब x प्लस वाई का बार करेंगे इंटू वाई कर देंगे, इस वाले को हम एज इट इज लिख देते हैं, दूसरे बार में करेंगे सॉल्व। ये डी, डी मॉर्गन्स लॉ से करेंगे, अंदर वाले का सबका कॉम्प्लीमेंट ये ऐसे, asterisk Z. ठीक है, अब ये देखिए जेड बार वो वाई बार इंटू वाई क्या होता है, जीरो इंटू वन जीरो हो जाता है, और जीरो का आप एक्स बार में मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो ही हो जाएगा, जीरो एस्ट्रिक वाई। अब ये एस्ट्रिक है, ये मल्टीप्लाई नहीं है, जीरो इंटू जेड करोगे तो जीरो हो गया, वो नहीं है, एस्ट्रिक है। एस्ट्रिक मतलब पहले वाले का कॉम्प्लीमेंट, जीरो का कॉम्प्लीमेंट इंटू जेड, जीरो का complement one into Z, Z answer. ठीक है, ये एस्ट्रिक है, मल्टीप्लाई नहीं है, गलती नहीं करनी है। ठीक है, हम इस लेक्चर को यहीं पे ख़त्म करते हैं। आगे हम लेक्चर थ्री नेक्स्ट वीडियो में लेके आएंगे। अगर आपको वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो आप बताइए, अगर कंटेंट पसंद आ रहा है तो आप प्लीज़ आगे देखिएगा। Thank you.